हलो बच्चो आज हम अध्धाय हमारा देश भारत के भाग एक पे चर्चा करेंगे बच्चो इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे भारत एक नजर में भारत की भोगौलिक स्तिती और भारत की राजनीतिक और प्रसाशनिक बिभाजन तो चलिए आगे बढ़ते हैं और शुरुवात करते हैं भारत के परिचे से बच्चो जैसा कि आप सब जानते हो हमारा भारत जो है वो एक बहुत बड़ा देश है भोगौलिक द्रिश्टी कौन से देखें तो इसके उत्तर में हिमाले, पह्षिम में अरब सागर, पूर्द में बंगाल की खाडी तथा दक्षिन में हिंद महा सागर है और इस तरह से बच्चो हमारा देश भारत तीनों ओर से पानी से घीरा हुआ है इसलिए इसको प्राय दीब भी कहते हैं बच्चो भारत छेतरफल के मामले में दुनिया का सात्वा सबसे बड़ा देश है अर्थात अगर हम बात करें तो भारत से पहले छेतरफल के द्रिश्टी कोन से रूस, कैनेडा, चीन, संयुक्त राज अमेरिका, ब्राजिल, वो अस्ट्रेलिया आते हैं बच्चो आबादी के मामले में भारत चीन के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है बच्चो सन 2011 में इसकी आबादी 121 करोड थी बच्चो सन 2019 के अनुसार भारत की जनसंख्या लगभग 138 करोड थी आप इस मानचित्र में देख सकते हैं कि भारत का जो छेतरफल है 3.28 लाग वर किलोमिटर है और उत्तर से दक्षिन का अगर हम प्रसार की बात करें तो 3.214 किलोमिटर है और वहीं पुर्व से पर्षिम का प्रसार 2.933 किलोमिटर है बच्चो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अपनी चर्चा भारत के परिचे पे जारी रखते हैं बच्चो भारत की जो इस थलिय सीमा की लंबाई है वो है 15200 किलोमिटर तथा मुखे भूमी के तटिय सीमा की जो लंबाई है वो है 1600 किलोमिटर बच्चो दीपो समीत देश की कुल तटिय सीमा 7516 किलोमिटर है और इस प्रकार भारत की सीमा की कुल लंबाई 22716 किलोमिटर है बच्चो भारत का जो दक्षिंतम बिंदु है उसको हम इंद्रा पॉइंट कहते हैं जर 2004 के सुनामी में पूरी तरह डूब गया था बच्चो क्या आपको पता है कि जनगन्ना 2011 के अनुसार जार्खन की अबादी कितनी थी जी हाँ जार्खन की अबादी वर्स 2011 में 3.30 करूर थी बच्चो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और भारत की भोगोलिक स्तिती पे चर्चा करते हैं बच्चो भारत मुख्य रूप से उत्री गोलार्द में स्तित हैं परन्तु इसके कुछ मुख्य भाग उत्री तथा पूर्वी दोनों गोलार्द में स्तित हैं बच्चो भारत का मुख्य भूभाग दक्षिन से उत्तर की ओर 8.04 मिनट उत्तर और 37.06 मिनट उत्री अक्षानसों के बीज तथा पश्चिन से पूर्व की ओर 68.07 मिनट पूर्वी और 97.25 मिनट पूर्वी देशांत्रों के बीज में स्तित हैं तो ये तो हुआ भारत का अक्षांसिये और दिसांत्रों की स्तिति बच्चों भारत के मध्य से करक रेका होके गुजरती है जहरेका गुजरार्थ, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छतिसगर, जारखन, पशिम बंगाल, त्रिपूरा तथा मिजोरम जैसी राजियों को क्रॉ करती है, आप इस मानचित्र में भारत की अक्षांसिये तथा दिसांत्री स्तिती को देख सकते हैं, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते वे हम अपनी चर्चा भारत की भागौलिक स्तिती को जारी रखते हैं और अब हम चर्चा करेंगे भारतिये मानक समय, ब काफी बड़ा है और यही वज़ा है कि यहां के स्थानिय समय में बड़ा अंतर हो सकता है जैसे कि अरुनाचल में सुरिदे होने के दो घंटे के बाद गुजरात में सुरिदे होता है अर्थात जहां पे लगभर दो घंटों का अंतर होता है बच्चों, चीजों को सरल रखने के लिए भारत के मानक समय को 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर के अनुसार निर्धारित किया गया है और इस देशांतर को भारत का मानक या मियोत्तर जा मानक देशांतर कहते हैं तो चलिए, अब हम आगे बढ़ते हैं और अपनी चर्चा भारत की भोगोलिक स्तिति को जारी रखते हैं बच्चों, अब हम बात करेंगे भारत के पड़ोसी देश पे बच्चों, भारत के स्तलिय सीमाओं से कुल साथ देशों का जुडाव है जा कहें तो भारत के साथ साथ देशों की सीमाई जुडी हुई हैं बच्चों, ये बड़ोसी देश भारत के विकाश और आर्थिक क्रिया कलापों में सहयोगी होते हैं चलिए, आप इस मानचित्रों को देखे और अब हम ये डिसकस करते हैं कि भारत के पक्षिम में अफगानिस्तान और पाकिस्तान है और उत्तर में देखे तो चीन, नेपाल और भुटान है बच्चों, भारत के पुर्व में बांगला देश और मयनमार है जैसा कि आप इस मानचित्र में देख सकते हैं और वही पे भारत के दक्षिन में स्री लंका और मालदीप है तो चलिए बच्चों, ये तो थे भारत के पडोसी देश, अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम चर्चा करेंगे भारत की राजनेति और प्रशासनिक बिभाजन पे बच्चों, भारत को कुल 29 राज्यों और साथ केद्रशासिच छेत्रों में बाता गया है बच्चों, वर्तमान में अर्थाद सन 2020 में भारत में कुल 28 राज्यों और 9 यूनियन टेरिट्रीज हैं इसमें जमू एन काश्मेर और लग्दाक को सन 2019 में नई यूनियन टेरिट्रीज की तरह जोड़ा गया है भारत की जो राजधानी है वो दिल्ली है बच्चों, अगर हम बात करें सबसे बड़े राज्य की तो राजिस्थान सबसे बड़ा राज्य है और वहींपे गोई जो है भारत का सबसे छोटा राज्य में किना जाता है बच्चों, जून 2014 में तेलंगना भारत का 29 राज्य बना था अब आपके मन में सवाल होगा कि जार्खन कब राजिव की रूप में गिना जाने लगा तो बच्चों 15 नवंबर 2000 को जार्खन जो है भारत का 28 वा राजिव बना था बच्चों यहाँ पे आपके लिए ये चानना जिरूरी है कि जो राजियों का निर्मान है वो मुखिता जो है भाषा के आधार पे ही होता है बच्चों, जनसंख्या की दृष्टी कौन से उत्तरपरदेश सबसे बड़ा राज्य है जबकि सिक्किम जनसंख्या की दृष्टी कौन से सबसे छोटा राज्य है चलिए, अब हम आगे बढ़ते हैं और चर्चा करते हैं कि इस वीडियो में हमने क्या सीखा तो बच्चों, इस वीडियो में हमने भारत की परिचय अर्थात भारत को एक नजर में देखने की कोशिस की उसके अलावा हमने भारत की भोगोलिक स्तिती पे भी चर्चा की और साथी साथ भारत की राजनेतिक और प्रशासनिक विवाजन पे भी चर्चा की तो बच्चों इन सब का रेफरेंस है भुगोल कक्षाचे की पाठे पुस्तर और बच्चों अगली वीडियो में हम भारत का भोगौलिक बिभाजन पे चर्चा करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद